हर हर महादेव, सभी को सादर प्रणाम मित्रों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका मित्र Kamal Kishor. तो आज हम जानेंगे हिंदू धर्म में ऐसी कौन सी देवी है जिसकी पूजा नहीं होती। समुद्र मंथन के दौरान लक्ष्मी जी से पहले उनकी बड़ी बहन अलक्ष्मी निकली थी। कम ही लोग जानते हैं कि देवी लक्ष्मी की कोई बड़ी बहन भी है। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है अलक्ष्मी, इसलिए उन्होंने आसुरी शक्तियों का वर्ण किया और उनके बाद समुद्र से निकली लक्ष्मी ने भगवान विष्णु को चुना। जहाँ देवी लक्ष्मी धन धान्य की देवी है, उनकी पूजा अर्चना करने से धन की प्राप्ति होती है। ठीक उसके विपरीत देवी अलक्ष्मी गरीबी और दरिद्रता की देवी है। हालांकि इन्हें समुद्र मंथन से निकले चौदह रत्नों में नहीं गिना जाता है। कुछ मान्यताओं के अनुसार समुद्र से वारुणी यानी मदिरा लेकर निकलने वाली स्त्री ही अलक्ष्मी थी। मदिरा को भगवान विष्णु की अनुमति से दैत्यों को दे दिया गया। मान्यताओं और कथाओं के अनुसार देवी लक्ष्मी की तरह ही अलक्ष्मी का उद्गम भी समुद्र में से हुआ था, जिसके कारण अलक्ष्मी को देवी लक्ष्मी की बड़ी बहन माना जाता है। देवी अलक्ष्मी का विवाह उद्दालक नाम के मुनि से हुआ था। जब मुनि देवी अलक्ष्मी को लेकर अपने आश्रम गए तो अलक्ष्मी ने उस आश्रम में प्रवेश करने से मना कर दिया। जब मुनि ने इसका कारण पूछा तो देवी अलक्ष्मी ने बताया कि वे कैसे घरों में निवास करती हैं और कैसे जगहों पर प्रवेश भी नहीं करती। देवी अलक्ष्मी के द्वारा बताई गई बातों से धन हानि के कारणों और उनसे बचाव के बारे में आसानी से जाना जा सकता है। देवी अलक्ष्मी कहती है कि मैं सिर्फ उन्हीं घरों में जाती हूँ जो घर गंदे रहते, जहाँ के लोग हर समय लड़ाई झगड़ा करते हों, जहाँ लोग गंदे कपड़े पहनते हों और जहाँ रहने वाले लोग अधर्म या गलत काम करते हों। जिस घर में हमेशा साफ सफाई रहती हो, लोग सुबह जल्दी उठते हों, रोज़ भगवान की पूजा अर्चना करते हों, साफ कपड़े पहनते हों, ऐसी जगहों पर देवी अलक्ष्मी प्रवेश नहीं कर पाती। ऐसे घरों में देवी लक्ष्मी का अधिकार होता है। मान्यता है कि देवी अलक्ष्मी को तीखी और खट्टी वस्तुएं पसंद हैं और इसी वजह से घर दुकान के बाहर नींबू मिर्ची टांगे जाते हैं। पौराणिक कथाओं के अनुसार ऐसी वस्तुएं देवी अलक्ष्मी को प्रिय होने के कारण वे दरवाजे पर ही उनका भोज कर देती हैं और उस जगह पर अंदर प्रवेश नहीं करती। जिन लोगों को देवी लक्ष्मी की पूजा अर्चना करने के बावजूद पैसों की हानि होती रहती है, ऐसे लोगों पर देवी अलक्ष्मी का प्रभाव होता है और वे लोग देवी अलक्ष्मी के द्वारा बताई गई बातों को ध्यान में रखकर उनसे और धन हानि से छुटकारा पा सकते हैं।
उम्मीद करता हूँ हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। मित्रों, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि हम आपके समक्ष ऐसी ही अद्भुत वीडियो लाते रहें। धन्यवाद। इष्टदेव सदा सहाय हों।